नमस्कार मेरा नामा लोक है आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े यूटूब निव चनल लेश्टीज को आर जेडी अपना आज 23 वां स्थापना दिवस मना रही है लेकिन लालू प्रिशाद रादव को बेल के लिए फिलहाल एक हफता और इंतिजार करना पड़ेगा अच्छी बात थी और नहीं हुई तो मतलब एकस्टेंड हुआ एक सप्ता समय मिला हमें कोट पर पुड़ा भरोसा है और हमें इंतिजार है कि कोट नया करेगा अस्थापना दिवस है कितने तयारियां है कितने उत्ता है कारकरताओं में अस्थापना दिवस तो एक सिंबॉ है थेज़ वर्स पहले पार्टी के अस्थापना हुई थी एक भावनात्मक जुराव है इस्तिति से इसले इसका आयोजन होड़ा है लेकिन असली मक्सद है कि हमारे कार्जकरता साथी है जो है उनको आगे की रननिती पर उन्हें तैनात करने के लिए हम लोग ने इस आयोज जोश और उमंग अब भरना चाहते थे हलाकि लोक्सवा चुनाओं में हार हुई है फिर भी क्या लगता है वो जोश और उमंग अभी भी कार्टाओं में वैसा ही है जैसा पहले था राश्ट्रिय जनता दल के कार्जकरता चप्टानी एक ताक साथ एक जूट है और आने वाले दिनों की चुनाओती को स्विकार करने के लिए तैयार है जोश मानी लालू प्रसादी की प्रेर्णा से फिर से आम जनता की भी जाएंगे और कार्जकरताओं में तो जोश है ही गोश के साथ जोश आम जनका में भी निक बनाने की कोशिस होगी और कोसी आने की मातकी अरके बिहार की जनता आहत है वर्तमान सरकार के जो का जो रवया है बिहार के स्वास्त मंत्री से इस्तिफ़े की मांग की गए थी केंद्रिय मंत्री से की गए थी किसी ने इस्तिफ़ा नहीं दिया जन्ता के बीच moral message देने की कोशिश बार बार प्रचार माध्यम से ही लोग करते हैं और जन्ता के बीच अपना एक perception बनाने की कोशिश करते हैं लेकिन यह हुआ उनका दूसरा चेहरा है कि सैक्रो के संख्या में बच्चों की मौत हुई संबेदन हिंता की हद वो होई कि बिहार के स्वास्त मंत्री वहां देखने तक नहीं है बिल्कुल कार्जकरता जानते हैं कार्जकरता उस संघर्ष में सामिल है रगभन स्वावू के नितरुत में मुझफर पूर और आस पास के लाके में कार्जकरता लगातार अंदोलन रत रहें और सब इन बातों को जानते हैं आम जनता को बताने की जुरुरत है आम जनता को जनाने की सर हाल में ही आरजडी के हार हुई है फिर भी कहीन कहीं करताओं में जोस दिख रहा है जोस हमारे करताओं में अगर नहीं होता तो लोग सभा चुनाओं में बिहार के मुखंतरी जी जाते थे भासन देने के लिए तो इनके सभा में 2000 सिपाही और 400 आदमी रहता था तियस्वी रहा है कि राश्ट्रिये जनता दल है कैसी पाडिया जिसक blinking करता लालू परसादयादव है जन्होंने बाबासाब भीम्रा वंबितकर का विचार धारा को लाने का काम किया जब से राश्ट्रिये जनता दल का तीसवा स्थपना दिवस के औसर पर हम आपके चैनल के और आपके चैनल के सभी पताधिकारी और क्रमचारी को और आपके चैनल के माध्यम से इस अस्थापना दिवस के उसर पर बिहार के तमाम जनता को और देश के तमाम जनता को हम सुरुकावनाये देते हैं यही एक पाटी है राष्ट्रिय जनतादल जिसने चाय बेचने वाला का बेटा को भी एमेले बनाया यही राष्ट्रिय जनतादल ऐसी पाटी है जिसने जुत्ता सीने वाला का बेटा को भी बिधायक बनाने का काम किया यही राष्टिये जनतादल पाटी है इस तो तारी उतारने वाला का बेटा को भी जो है कि एमेले बनाने का काम किया यही राष्टिये जनतादल है जो पाट पर धोबी का काम करने वाला उसका बेटा को भी यह मंत्री बनाने का काम किया जैसा जैसंब लगा कर वह जो है लोगों को कमर तो तोड़ने का कम नहीं बेशते थे जूट-बुट के है परप करते हैं नियाले पर विश्वास ही है और निश्चित रूप्से हमारे नेता गरीब कुचले का नेता हमारे है पूरे देश के गरीबों का असिरवाद लालू प्रसाद यादव जी पर है निश्चित रूप से हमारे नेता को नयाय मिलेगा हम लोग पूरे सवस्थ है। पर्साद में दो तरह की ववस्ता हों। लालू परसाद जी के जमाने में वीपीएसी जो सिक्षक की बहाली हुई आज उसी स्कुल में उसको 80,000 मिलता है। अगर सिक्षा चर्मणाई हुई है इसके लिए दोसी बिहार के सिक्षा मंत्री है और बिहार के मुख मंत्री। विधान सभा में आज ही बक्तब हमारा है हम इस पर बोलेंगे एक एक चीज़ पर बात करेंगे चाहे वह कस्तुर्वा विद्याले का मामला हो चाहे जिसका मामला हो एक एक मेटर पर हमारा बात होगी आज। मौसम है वो खुश्रुमा है राजत काले के अंदर फिर भी गर्मा गर्मी है बारा जुलाई को लालू परशादव को बेल मिलता है नहीं ख्यारे हो तो दूर की बात है आपने सुन लिया क्या कुछ करें नेता लाइब स्ट्री जक्तर है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें ताकि हर चोटी बड़ी खाबों के साथ हमाप पुरूबर उक्रास के धन्यवाद